So day four final sneak peek आपके स्क्रीन के सामने है नया ट्रूप और इस अपडेट का सबसे बड़ा feature head hunter the new troop guys मैं इस वीडियो में डिटेल्स में बात करूँगा कि कैसा है ये ट्रूप, आपको अटैक करके भी दिखाऊँगा, डिटेल्स में बात करेंगे। Level one, level two, level three, तीन लेवल्स हैं। अनफॉर्चुनेटली ये टाउन हॉल ट्वेल्व में अनलॉक होता है, तो टाउन हॉल टेन और इलेवन के लिए कुछ भी नहीं है एंड मैक्स होता है टाउन हॉल थर्टीन। तो welcome back to the channel guys, I hope sure आप लोग बहुत ही मजा कर रहे हैं और अपडेट के लिए बहुत ही ज़्यादा वेट कर रहे हैं। तो गाइज आज के वीडियो में बेसिकली मैं आपको फुल टूर दूंगा कि Headhunter कैसा है, उसकी स्पेशलिटीज़ क्या हैं, वो क्या करता है, वो क्यों स्ट्रॉन्ग है और सारी चीज़ों पे बात करेंगे। बट उससे पहले प्लीज़ और प्लीज़ गाइज वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे ऑसम वीडियोज़ आपके आने वाले भी टाइम भी, भी मिलते रहें। तो चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं। Headhunter जो है वो टाउन हॉल ट्वेल्व में अनलॉक होता है और टाउन हॉल थर्टीन में मैक्स होता है। तीन लेवल्स होने वाले हैं इसके। तो सबसे पहले मैं इसका लुक दिखाता हूं आपको कि ये दिखता कैसे है। तो ये रहा गाइज आपके स्क्रीन के सामने, आप देख सकते हो बहुत ही ऑसम दिखने में ये है Headhunter हमारा। और इसके स्टैट्स देख सकते हो, लेवल वन के स्टैट्स हैं। आप डैमेज पर सेकंड देख सकते हो, हिट पॉइंट देख सकते हो, ट्रेनिंग कॉस्ट क्योंकि डार्क ट्रूप है, स्पीड डिक्रीज और अटैक रेट डिक्रीज। इसके बाद में थोड़ी देर में बात करूंगा, अभी नहीं बात करूंगा, थोड़ी देर में बात करूंगा। फेवरेट टारगेट जो है इसका एनिमी हीरोज है। यस, ये सबसे ज़्यादा ऑसम बनाता है इस ट्रूप को, नए ट्रूप को सबसे ज़्यादा यूनिक बनाता है कि ये एनिमी हीरोज को टारगेट करता है, ना कि दूसरे चीज़ों को। तो वो इंसेन होने वाला है। हमें देखने देखना पड़ेगा कि ये कितना ज़्यादा डैमेज कर पाता है। फोर टाइम्स डैमेज, मतलब अगर आप देख सकते हो लेवल वन का जो Headhunter है उसकी डैमेज पर सेकंड वन हंड्रेड एट है, मतलब इसको आप फोर टाइम्स कर दो उतना डैमेज करेगा ये पर सेकंड किसी भी हीरो को। तो अभी हम लोग थोड़ी देर बाद यूज़ करेंगे, तो उससे पहले हम लोग देख लेते हैं लेवल टू का जो Headhunter है उसके स्टैट्स क्या है। ओके सो गाइज अब आपके स्क्रीन के सामने लेवल टू के हेड हंटर्स हैं और आप देख सकते हो डैमेज पर सेकंड का इंक्रीज हुआ है, हिट पॉइंट का इंक्रीज हुआ है, ट्रेनिंग कॉस्ट भी थोड़ा सा इंक्रीज हो गया है, speed decrease rate, attack rate decrease, इसके बारे में मैं फाइनली बात करूंगा और uh, बाकी सारे स्टैट्स जो है वो बिल्कुल सेम है। तो चलिए अब देखते हैं पहले लेवल थ्री के जो हेड हंटर्स हैं वो कितने ज़्यादा पावरफुल है, उनकी डैमेज और हिट पॉइंट्स क्या हैं, और उसके बाद मैं बात करूंगा ये स्पीड डिक्रीज का फंडा क्या है और रेट जो है अटैक रेट डिक्रीज का फंडा क्या है। सो गाइज अब फाइनली आपके स्क्रीन में मैक्स लेवल के हेड हंटर्स दिख रहे होंगे और यहाँ पे आप देख सकते हो डैमेज पर सेकंड वन थर्टी टू है, हिट पॉइंट फोर फोर्टी है, उसी के साथ ट्रेनिंग कॉस्ट जो भी है, स्पीड डिक्रीज और रेट और अटैक रेट का डिक्रीज हुआ है। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये फंडा क्या है, स्पीड डिक्रीज और अटैक रेट डिक्रीज ये है क्या एक्चुअली। Headhunter जब कोई भी एनिमी हीरो को टारगेट करेगा, जो कि मैं भी आपको अटैक करके दिखाऊंगा, तो वो हीरो एक पॉइजन स्पेल के अंडर आ जाएगा जो Headhunter के पास ही होगा पॉइजन स्पेल। मैं आपको पता है ये सुनने में काफ़ी क्रेजी है, और उस पॉइजन स्पेल के चलते आप जो हीरो को टारगेट करेगा Headhunter, उसके जो अटैक स्पीड है, मतलब जो वो अटैक कितनी तेज़ी से करता है वो भी डिक्रीज हो जाएगा, और कितना डैमेज पर सेकंड करता है वो भी डिक्रीज हो जाएगा। मेरे को पता है ये थोड़ा कंफ्यूजिंग है, मैं आपको अटैक करके बताता हूँ तभी आपको पता चलेगा। तो आप देख सकते हो अभी फिलहाल मेरे पास आर्मी कैंप भरा हुआ Headhunter है, वो भी मैक्स लेवल के हेड हंटर्स हैं। तो चलिए इन हेड हंटर्स को हम यूज़ करते हैं और यूज़ करके मैं आपको दिखाता हूँ कि जो मैं बोल रहा था अभी अटैक रेट डिक्रीज और जो भी बात कर रहा था वो कैसे फीचर करता है। चलिए देखते हैं। तो देखिए ये बेस मेरे को मिला है। ओके, अब एक अच्छी बात क्या है कि इसके हीरोज़ जो हैं वो बाहर ही हैं, तो और आसानी हो जाएगी हेड हंटर्स के लिए। तो सबसे पहले मैं एक Headhunter ड्रॉप करूंगा और आप लोग देखेंगे कि एक्चुअली हो क्या रहा है। सो ये ड्रॉप किया मैंने यहाँ पे और ये ग्रैंड सॉरी रॉयल चैंपियन की तरफ भाग रहा था और रॉयल चैंपियन को आप देख सकते हो गाइज, उसकी जो पूरी कैरेक्टर थी वो ब्लिंक होने लगी थी, ग्लो करने लगी थी रेड कलर में। ठीक है, अगर आपने अच्छे से नोटिस नहीं किया तो मैं फिर से आपको दिखाता हूँ। इस बार मैं दो तीन हेड हंटर्स ड्रॉप करूंगा। तो ये कर दिया मैंने दो तीन हेड हंटर्स। अब ये देख सकते हो गाइज, हेड हंटर्स जो है वो रॉयल चैंपियन को टारगेट कर रहे हैं, ऑलमोस्ट रॉयल चैंपियन को डाउन भी कर दिया और रॉयल चैंपियन ग्लो कर रहा था। इसका मतलब ये है कि जब हेड हंटर्स टारगेट करता है कोई भी हीरो को तो उस हीरो का जो डैमेज है वो रिड्यूस हो जाता है। कितना परसेंटेज आप ऑलरेडी स्क्रीन पे देख चुके हो, और उसकी जो स्पीड है वो भी स्लो हो जाती है। अब एक शायद काफ़ी होगा Headhunter रॉयल चैंपियन को निकालने के लिए। यस, मैक्स रॉयल चैंपियन की बात कर रहे थे हम बाय द वे. ठीक है, अब हम क्वीन को देखते हैं कि क्वीन को टेक डाउन करने के लिए कितने चाहिए होंगे। अभी देख सकते हो गाइस, बहुत सारे डिफेंस से घिरी हुई है क्वीन, बहुत सारे, लिटरली बहुत सारे डिफेंस से घिरी हुई है। तो अगर मैं यहाँ पे पाँच ड्रॉप करता हूँ, चलिए एक दो तीन चार पाँच, तो पाँच हमने एक साथ ड्रॉप किया है और आप देख सकते हो इतने सारे डिफेंस का डैमेज ले रहे हैं और फिर भी ऑलमोस्ट क्वीन की हेल्थ जो है वो हाफ कर दिया उन्होंने। तो हम लोग यहाँ पे अब क्या करेंगे गाइज, एक आ, दो फ्रीज करते हैं यहाँ और यहाँ और कुछ हेड हंटर्स और ड्रॉप करते हैं। तो ये आप देख सकते हो गाइज, ये हेड हंटर्स ने क्वीन, ओके सो बहुत ज़्यादा डैमेज पड़ा बेसिकली वहाँ पे विजर्ड टावर का। मैं एक और ट्राई मारता हूँ, यहाँ पे कुछ और हेड हंटर्स ड्रॉप करके यहाँ पे एक फ्रीज करते हैं हम लोग। और ये आप देख सकते हो गाइज, इन्होंने आके क्वीन को निकाल दिया है। तो आ, ऐसा आप बोल नहीं सकते कि बहुत ही ज़्यादा ओपी है। आ, अगर आपकी हीरोज़ प्रोटेक्टेड नहीं है डिफेंस से तो कभी-कभी ऐसे बेसेस होते हैं जहाँ पे हीरोज़ को बिल्कुल ही कॉर्नर कर दिया जाता है। वो एक स्ट्रेटेजिकल मूव होता है, बट फिर भी उस बेसिस में Headhunter यूज़ बहुत हो सकते हैं या फिर ब्लिम्प वगैरह में हो सकते हैं। चलिए देखते हैं किंग को निकालने के लिए हमें कितने सारे हेड हंटर्स चाहिए होंगे। बेसिकली बहुत सारे डिफेंस से घिरे हुए हैं, बाय द वे मैं पहले बता चुका हूँ। तो चलिए यहाँ पे कुछ हेड हंटर्स ड्रॉप किए मैंने, आप देखते हैं कि किंग को कितना डैमेज कर पाते हैं। बाप रे बाप, विजर्ड टावर का डैमेज इंसेन है, तो हमें विजर्ड टावर को फ्रीज करना पड़ेगा। और हमने कुछ और हेड हंटर्स ड्रॉप किए यहाँ पे, एंड विजर्ड टावर को मैं फिर से एक बार फ्रीज करता हूँ। तो विजर्ड टावर सबसे बड़ा दुश्मन है, क्योंकि ऐसे में पॉइंट डिफेंस जितने भी हैं, आर्चर टावर्स, कैनन्स, एक्सबोज, वो इतना ज़्यादा तो डैमेज नहीं कर रहे हैं, बट जो विजर्ड टावर है और ईगल आर्टिलरी, उनका डैमेज डैमेज जो है वो इंसेन है, तो वहाँ पे सर्वाइव करना थोड़ा मुश्किल है हमारे लिए। अब हम ग्रैंड वार्डन के पीछे जाने वाले हैं, तो ये ड्रॉप किया हमने और कुछ हेड हंटर्स। ओके, सो ये ग्रैंड वार्डन को एज ए डिफेंस काउंट नहीं कर रहे हैं, एज ए बिल्डिंग काउंट कर रहे हैं, ये इंटरेस्टिंग है। तो ग्रैंड वार्डन को ये टारगेट नहीं करेंगे, तो दिस इज कूल, क्योंकि ग्रैंड वार्डन भी हीरो ही है, बट uh, आपको पता है जब डिफेंस होता है तो वो एक स्ट्रक्चर हो जाता है।
तो इसका कंक्लूजन मैं तो यही कंक्लूजन निकालूंगा कि ये ट्रूप जो है वो बिल्कुल यस यूज़फुल हो सकता है। अभी तो नहीं पता क्योंकि जब तक ये गेम में ना आए और बल्क में यूज़ ना हो, लोग अपना दिमाग लगा के स्ट्रेटजीज ना बनाएं, तब तक बोलना थोड़ा मुश्किल है। अरे फ़ोन आ गया मेरा। <laughs> ओके, तब तक बोलना थोड़ा मुश्किल है, बट अभी जितना मेरे को लग रहा है कि इतना भी ओवर पावर्ड नहीं है। मतलब ऐसे नहीं बोल सकते भाई ये क्या हो गया, मतलब Clash of Clans is broken because of the new troop, ऐसा कुछ नहीं है। तो यही था और मैक्स लेवल के ये Headhunters मैंने आपको दिखाए। आप लोग मेरे कमेंट सेक्शन में मेरे को बताना कि आप लोगों को ये नया ट्रूप कैसा लगा, और अगर मैं कुछ एक्सपेरिमेंट कर सकता हूँ इसके साथ वो भी मेरे को मेंशन करना, मैं ज़रूर कोशिश करूँगा उन वीडियोस को बनाने के लिए। तो बस गाइस इस वीडियो में इतना ही था। होप श्योर आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अगर लगा है तो लाइक कर देना, चैनल में फर्स्ट टाइम है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छा एज ऑलवेज गाइस, जय हिंद, बाय।